वाइरल फीवर आजकल आम हो गया है ते हर जगा ते इसनी चर्चा चाल रही है कि हर दूसरे कार्दे विच अजकल वाइरल फीवर है ते अज सादे नाल डॉक्टर दमनीत मौजूद ने उननाल सी गाल बात करांगे देख रहे हो कि हर फैमिली विच दो तिन चार लोगां सब नू वाइरल फीवर हो रहे है एदा कारण एही है कि एडा मौसम है यूमिनिटी वाला एदे भी जल्दी वार इंफेक्शन हो रहे है कुछ लोग कांदे इम्मिनिटी भी है कुछ आसी एवी कर देया कि आज भुखार हो है आज ही ठीक होना चाहिदा है तो आसी फटा फट होर्दवाईया लेंड चाले जाने है बटे है कि वाइरल फीवर ही टाइम लेंड है तिन या पान जा साथ दिन ये डिपेंड कर दा है अज़कर है कि वाइरल अगर फीवर कंट्रोल नहीं होंदा ता स्केंडेरली साथे अंदर बैटीरल इंफेक्शन हो सकता है बट जद तक वाइरल इंफेक्शन है ता तक अंटिबाइटिक्स दा कोई रोल नहीं है बाडी दे विच उसा अनू अवाइड ही करने है चाहिए ह वाइरल फीवर दे विच डेंगो इंकलूडिड होंदा है ते कोई डेंगो जड़ा है ता वाइरल इंफेक्शन है बट हुंदी मच्छर तो है जड़ा मच्छर की अच्छे जड़ा साफ पाणी है नो ओदे खडा होंदे ताई करके ज़्या शेरी बिमारी है डेंगो वाइरल फीवर आजकल आम हो गया है ते हर जगा ते इसनी चर्चा चाल रही है कि हर दूसरे कार दे विच अजकल वाइरल फीवर है ते आज सादे नाल डॉक्टर दम्नीत मौझूद ने उननाल ऐसी गाल बात करांगे ते पुच्छांगे किस फीवर दे विच सानू की करना चाहिए किस चीस्तों पर हेज करना चाहिए अजकल दे मौसम जिसना चीस देख रहे हो कि हर फैमली विच दो तिन चार लोगां सबनू वाइरल फीवर हो रहे है एदा कारण एज है कि एडा मौसम है युमिनिटी वाला एदे वी जल्दी बार इंट्रेक्शन हो रहे है कुछ लोगां दे इम्मिनिटी वी वीक है कुछ यसी एवी कर दे है कि आज बुखार हो है आज ही ठीक होना चाहिए तो यसी फटा फट होर्दवाई या लेंड चले जाने है वाइरल फीवर टाम लेंद है तीन या पान या साथ दिन यह डिपेंड कर दे है तो अधी इम्मिनिटी किनी है तुसी किन अच्छी तरह अपने आपने आपनों मतलब डाइट दे रहे हो हाईडरेशन किनी है तागि अच्छा पानी दी इंटेक है के नहीं है इनना चीज़ तो आपनी जल्दी रिकवर कर देखो, बटे है कि अगर वाइरल फीवर है, फीवर देख अगर बुखार सो है या उस तो ऊपर है ता कोशिच करो कि तुसी कोई भी बुखार ओकरनी मेडिसिन लो, बटे है कि तुनों वाइरल फीवर भीच हमेशा उन्हों फोड़ा टाइम ब पानी है, coconut water है, ये चीज़ा लें देरो, fruits लो, अच्छी, मतला एदा दी हल्दी डाइट लो, जो डिज़ी हो जाए अच्छी तरह, और एड़ी बॉड़ी दा गुलुकोस लेवल या जो भी तुनों एनरजी चाहिदी है, एक फीवर ना लटन ली, और मैंटें वह हर जगा सकता है, बड़ जद तक viral infection है, तब तक antibiotics था कोई रोल नहीं है, बॉड़ी दे विच, उसानों अवाइड ही करनिया चाहिदी है, इसानों अवाइड करके सिर्फ ओही medicine करना चाहिदा है, ज़द विच परसिटमोल हो वे या डोल लोवर गया medicine है, कुछ भी जड़ा भी तुस चाहिए कोई भी मौसम है, बटे है कि जदो एचीज चाल रही है तो बॉड़ी दे इम्मूनटी अच्छी होनी जुरूरी है, तुसी उस बमाइना ताही लड़ पाओगे ज़े तो अड़ी दे इम्मूनटी अच्छी है और वाइरल दे विच ते एई है, कि जिन नही अच् अच्छी होईगी, हाइजीज कोई किना कमेंटेइन कर लेगा, कार्दी जड़ी चीज होईगी जरूरी होता है है कि अच्छी होईगी, हाइजीज वाली होईगी, और असी खुद उदे जो चीज आपावां के तन पता है कैसी चीज बमाइना और इधी नुटिशन यूज यूप है और कार्दा ही इंटेक करनी चाहे दिया है कोई स्पेशल डाइट जड़ी यह सी वाइरल देविच गार सकते हैं? वाइरल देविच दिखो यही है कि बोड़ी जड़ी है सारी वीक हुन दिया है तो जड़ अपना डैजेशन भी स्लो हुन दिया है जड़ी है कि हलके दालचावल खाओ कि तुसी जड़ी सारा कुछ आगया प्रूटीन भी आगया काब्स भी आगया जो तो अड़ी बोड़ी नु उस टाइम लोड़ है क्योंकि बोड़ी देविच मेटबोलिजम तेज हो गया बोड़ी नु एनरजी चाहे दिए काब्स तो गुलुकोस तो गुलुकोस लेवल अपना मेंटेन जरूर रखो जड़ो भी तो अनु वाइरल है जड़ों भी वाइरल हुंद है ठांड लग दी है साथी बोड़ी नु मतलब एदाना फेल हुंद है कि असी बहुत लोग फेल कार रहे है से факहे हैं वाइरल हुद म्याई रखो इस सबीभवरी नुच चाहिए थे नहीं नहीं थारी है टाकि सब्साइड़न हम भी टुलुकात पर्त्रों कि सा बाईरल हो Grad सब्साइडीद सब्हाएं यह भी बहुत हैरों ढूरी नोर इस पैस्ट रहे हुंद अधनु करना करें सबस्क्री वान इस्ट मीश्य में हम्त यहली के फार दर्वार्पão लांने, अगर तो उनों डेजेस्ट हो रहा है, जो जो फीवर भी छो मेशना, पेशन ओई चीज बंगेगा, जो ओधी बॉड़ी डेजेस्ट कर पाएगी, पेशन ओई डिमान कर दा है, जो ओधी बॉड़ी नो लगदा है, कि मैं एक खा सकता हूं, जो बॉड़ी अपने ऐसे अच्छ यंग्स्टे उन्टे उन्टे मौसम दे विच फिर वी चाहना नो वाइरल ठीक हो गया होगे, ताम ही उप्रफर कर दे कि उचिप्स या मंचीज को यदन दी चीज खालें, कि वाइरल तो कुछ ताइम बाद अगर अगर अपई चीजन स्टार्ट कर देना है ता दुबारा अगर आगर अगर तो यह यह घुटार्ट करें है, तो आगर तो अगर अगर तो अगर तो ओड़ी वीच पार आ चीजना नो तो जाया है, तो इस पैशल टिप जड़ी या मैसिज तो लिए चाहना चाहना चाहूंगे? इस तरह है कि वाइरल फीवर की है, बार बार कहरें है कि एपनी आसपास हाईजीन, आपनी रोजी एक्सराइज, आपनी बॉडी दी एक्टिविटी, कि बॉडी दी जिन एक्टिव रखांगे, उन्ही ज़्यादा बॉडी जड़ी है, वोधी अच्छी इम्यूनिटी हो जाए मतच्रतों है, च्ड़ी मतचरी है, अच्छी गड़ी अच्छी साफ पानि देंपा है, तोनिछ पाणिोटी ओर ऑली जड़ी णिन एक कहड रहता है, छोपानी दी ना, लॉड़ी होतने, एपानी टॉडी ओग्ता रहता है, ऊच्छी छीफ्ब्सर टीन के हादा है, द 본न के ड तो टेसा पहला है उटे तो हम एड़ा देट है, तो तो यह है फैल के फिर अगों यूमान देड़ा है मतलब ज़सान विर्ल फीवर उंदा है तो यह नो देंगो भी हो सकता है, तो टेस्टन हो था हो तो आप आप टेस्ट भी करादना चैहिए बटे है के बात ओर पोन होीां नहीं कोछ जाँआ पैंड आपनी नहीं कुछ तो क्बज हम दगे dear undas Hug Inn आडेल्ग हो धी जाह dug हमें बंदें भूजाँ टैंक के दो हमको हैं बंदें लगदा है कि दिऺध बयक्पोण फीवर गेन्न लाला हम हैं नेस बन टेस्ट वो करान लाना चाहिए है मतलब होंट सानु वाइरल फीवर या डेंगु नू हलके देविच नहीं लाना चाहिए तो डॉक्टर देह साब नाली सानु ए सार्या प्रेकॉशिन्स नू जरूर लाना चाहिए ते टिप भी मैं आपने लास्ते विच आड कीती है उसते भी जरूर फोकस करें। ते होर अप्डेट्स ली देख देरो दे सिटी हेरलाइन। मैं दमन्जोत विद कैमरामान प्रेंट्स।